हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं Commerce ePathshala में। आज हम करेंगे MCO 21 का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि होने वाला है characteristics of perfect competition, a very important topic for the examination. पर उससे पहले मैं कुछ चीजें आपको बता दूं कि जी हाँ, नोट्स अवेलेबल करा दिए गए हैं दिसंबर टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए और उसके बाद की एग्जामिनेशन के लिए भी नोट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। आप इन सारे नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं हमारे ऐप पे, जहां पे एक बहुत ही छोटा सा नॉमिनल सा फी पे करके आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे और आप अच्छे तरीके से स्टडी करके आप एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीका है इसका करने का। एंड सिंपली आपको जो है हमारा ऐप डाउनलोड करना है, वहाँ पे आपको अपने कोर्सेज को चूज करना है एंड फिर आप वहाँ से स्टडी कर सकते हैं। और साथ ही साथ नोट्स, मैंने आपको बताया कि नोट्स अवेलेबल हैं, आप वहाँ से नोट्स को भी स्टडी करके एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो चलिए फिर आज के हमारे टॉपिक की तरफ चलते हैं। कुछ चीजें मैं और आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है इसको दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे लिंक्स मिल जाएंगे हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का, जहां पे भी हम एक्टिव हैं। साथ ही साथ आपको व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक आपको मिल जाएगा, आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ, जहां पे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं एग्जाम्स को लेकर के एंड डिफरेंट चीजों को लेकर के। आप अपने डाउट्स को भी वहां पे क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Characteristics of perfect competition, this is the topic that we are going to discuss in this particular video. So let's start. Now, perfect competition is a form of market in which there are a large number of buyers and sellers competing with each other in the purchase of sale of goods respectively, and no individual buyer or seller has any influence over the price. अगर कोई भी individual buyer या seller अगर उसका influence अगर होगा price के ऊपर तो उसको हम monopoly बोलेंगे। आपको monopoly आपने पढ़ा होगा। Perfect competition का मतलब क्या होता है, नाम से पता चल रहा है perfect। Perfect का मतलब है कि जितने ज्यादा बायर हैं उतने ही ज्यादा सेलर भी हैं। ठीक है ना, जितने बायर्स हैं उतने सेलर्स हैं। तो यहाँ पे कंट्रोल जो है प्राइसेस का वो किसी के पास नहीं होता है। अगर सपोज मान लो कोई एक ही कंपनी है जो कि सेम एक प्रोडक्ट को बनाती है और कोई नहीं उस प्रोडक्ट को बनाती है, तो वो कंपनी अपने हिसाब से उसके प्राइस को सेट करेगी और आप मजबूर होगे उसको उस प्राइस पे खरीदने के लिए, क्योंकि उसी के पास सिर्फ वो प्रोडक्ट है। लेकिन परफेक्ट कंपटीशन में ऐसा नहीं होता। परफेक्ट कंपटीशन में चीजें जो है डिफरेंट है। परफेक्ट कंपटीशन में बहुत सारे सेलर्स होंगे, बहुत सारे विक्रेता होंगे और बहुत सारे खरीदार भी होंगे। तो इस केस में जो प्राइस है वो एक तरीके से डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे किसी भी तरह का इंडिविजुअल बायर या फिर सेलर का कोई इन्फ्लुएंस जो है प्राइस के ऊपर नहीं होता है। ठीक है, thus perfect competition is an ideal form of market structure in which there is a greatest degree of competition. ठीक है, इसीलिए परफेक्ट कंपटीशन क्या होता है, एक ideal form of market structure होता है जहां पे कंपटीशन जो है वो बहुत ही ज्यादा हाई होती है।
ठीक है, a perfectly competitive market has the following characteristics. तो परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट के कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, विशेषताएं हैं, जिसको हम एक एक करके अभी डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, हाईलाइट करता हुआ चलूंगा, आसानी होगी। सबसे पहला पॉइंट है, there are a large number of independent relatively small sellers and buyers as compare to the market as a whole. अगर आप as a market as a whole की अगर आप बात करेंगे तो उसको लाइक कंपैरिजन के साथ अगर आप ये देखोगे, चेक करोगे, तो आपको ये पता चलेगा कि यहाँ पे रिलेटिवली बहुत ही छोटे छोटे बायर्स होते हैं और बहुत ही छोटे छोटे सेलर्स भी होते हैं। अगर आप पूरे के पूरे मार्केट की बात करें तो, है ना, एक पूरा मार्केट अगर एक पूरा जगह है सपोज, तो वहां पे बहुत सारे सेलर्स आपको मिल जाएंगे छोटे छोटे, जो कि उन सारी चीजों को बेच रहे हैं, सेम तरह की चीजों को बेच रहे हैं, और बहुत सारे बायर्स भी हैं जो कि उन सारी चीजों को खरीद भी रहे हैं। This is why none of them is capable of influencing the market price. और इसी कारण से ये लोग पूरे के पूरे मार्केट के प्राइस को इन्फ्लुएंस करने में कामयाब नहीं हो पाते हैं, जो कि नहीं होता है, जो कि नहीं होना भी चाहिए एक्चुअली। परफेक्ट कंपटीशन का मतलब ही यही है कि प्राइस का जो इन्फ्लुएंस है वो कोई इंडिविजुअल प्लेयर सेट नहीं करेगा, बल्कि डिमांड एंड सप्लाई उसको सेट करेगा। Further, buyer and seller should not have any kind of association or union to arrive at understanding with regard to the market demand, prices or sales. साथ ही साथ ये भी बोलने की कोशिश की जा रही है कि जितने भी सारे बायर्स एंड सेलर्स, उनका किसी भी तरह का कोई एसोसिएशन किसी यूनियन या फिर किसी चीज के साथ नहीं होना चाहिए जो कि किसी भी तरह के प्रोडक्ट के प्राइस के डिमांड को एक तरीके से इन्फ्लुएंस करते हो। ऐसा जनरली होता नहीं है, बट ये पॉइंट भी यहाँ पे मेंशन करने की कोशिश की जा रही है कि इनका अगर एसोसिएशन किसी भी तरह के यूनियन या फिर किसी चीज के साथ नहीं होगा जो कि एक तरीके से मार्केट में किसी प्रोडक्ट के प्राइस से रिलेटेड है, तो डेफिनेटली वहां पे जो है कॉम्पिटिशन जो है वो परफेक्ट कॉम्पिटिशन ही रहेगा। ठीक है, so this is the first characteristic that in a market there are large number of buyers and large number of sellers, so that nobody is able to influence that price of the product. ठीक है, ये पहला पॉइंट है। दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। दूसरा पॉइंट है the product sold by different sellers are homogeneous and identical. जो बाकी सारे सेलर्स हैं, जैसे कि मैं किसी प्रोडक्ट को बेच रहा हूँ, बाकी मेरे बगल में जो एक सेलर है वो भी सेम प्रोडक्ट को बेच रहा है, उसके बगल में जो एक सेलर है वो भी सेम प्रोडक्ट को बेच रहा है, तो यहाँ पे डिफरेंट सेलर्स होंगे लेकिन वो उनका जो प्रोडक्ट है वो आइडेंटिकल होगा, वो होमोजेनस होगा। There should not be any differentiation of products by sellers by way of quality, variety, color, design, packing or any other selling conditions of the product. ठीक है ना, तो यहाँ पे किसी भी तरह का डिफरेंस नहीं होना चाहिए आपके प्रोडक्ट के कलर के अकॉर्डिंग में या उसके क्वालिटी में या उसके डिजाइन में, इस तरह से किसी भी तरह का कोई चेंजेस अलग अलग नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर अलग अलग होगा तो आपका प्रोडक्ट भी अलग हो जाएगा। सेम प्रोडक्ट होगा तभी तो बायर उसको एक तरीके से कंपेरिजन हम लोग क्रिएट करेंगे ना, बट प्रोडक्ट ही अगर अलग है, मैं अगर 50 मेगापिक्सल का कैमरा खरीदने जा रहा हूँ, फोन खरीदने जा रहा हूँ, और मुझे 64 मेगापिक्सल का कैमरा मुझे मिल रहा है, एक 50 का बेच रहा है, एक 250 का बेच रहा है, एक 64 का बेच रहा है सेम प्राइस में, तो क्या मैं 64 का नहीं खरीदूंगा? खरीदूंगा। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी सेम होनी चाहिए, सेम होती है एक्चुअली, उसकी वैरायटी, कलर, डिजाइन सब कुछ सेम होगी, तभी हम कंपैरिजन को ठीक तरीके से कर पाएंगे। जो बाकी के सारे सेलिंग कंडीशंस हैं, पैकेजिंग है, ये सारी की सारी चीजें जो है वो सेम होगी, किसी भी तरह का कोई डिफरेंशिएशन नहीं होना चाहिए। This is from the view point of buyer, the product of competing sellers are completely suitable. ठीक है, और ये एक तरीके से बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से है। और यहाँ पे अगर इस तरह से ऑप्शन सारे लोगों को मिल पाए कि इतने सारी कंपनीज हैं, ये सारी की सारी सेम प्रोडक्ट को बना रही हैं, सेम डिजाइन है, सेम फीचर्स हैं, सेम सारी चीजें हैं, तो आपके पास ऑप्शंस ज्यादा होंगे कि आपको क्या खरीदना है। ठीक है ना, आपके लिए क्या सूटेबल है, आप बहुत ही आसान तरीके से वहां पे आप चूज कर पाओगे। ठीक है, बट अगर हल्का सा भी डिफरेंस होगा तो फिर आप नहीं कर पाओगे, आप नहीं कर पाओगे मतलब कर पाओगे, बट आप डेफिनेटली जो बेहतर वाला होगा आप उसी को परचेस करोगे। तो परफेक्ट कंपटीशन का मतलब ही यही है कि बहुत सारे प्रोडक्ट होंगे, बहुत सारे बायर्स होंगे, बहुत सारे सेलर्स होंगे, जो प्रोडक्ट होंगे वो भी होमोजेनस होंगे और आइडेंटिकल होंगे। ठीक है, there is absolutely no restriction on entry of new firms into the industry and existing firms are free to leave the industry. यहाँ पे किसी भी तरह का रिस्ट्रिक्शन किसी भी इंडस्ट्री के ऊपर नहीं होता है कि तुम मार्केट में आ सकते हो या नहीं आ सकते हो। कोई भी कंपनी कोई भी एक तरीके से मार्केट में कभी भी जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। इवन कोई भी कंपनी किसी भी मार्केट में कोई भी इंडस्ट्री में बहुत ही आसानी से वहां पे उसको लीव भी कर सकती है, उसको छोड़ करके निकल भी सकती है। यहाँ पे किसी भी तरह का कोई इंस्ट्रक्शन जो है, कोई एक तरीके से रिस्ट्रिक्शन जो है उसके ऊपर नहीं है। इंस्ट्रक्शन मैं बोल गया, रिस्ट्रिक्शन जो है उसके ऊपर नहीं है। ठीक है, किस चीज में? परफेक्ट कंपटीशन की बात कर रहा हूँ। परफेक्ट कंपटीशन में किसी भी तरह का रिस्ट्रिक्शन किसी भी फर्म के ऊपर नहीं होता है कि वो मार्केट में कब आए और मार्केट से कब जाए, वो अपने हिसाब से जो है मार्केट में आ और जा सकती है। This ensures that even in the long run, the number of firms would continue to remain large and relative share of the each firm would continue to remain insignificant. ठीक है, क्या बोलने की कोशिश की गई कि जितने भी सारे अगर ये चीजें नॉर्मली हैं तो इसमें एक चीज है कि जो भी फर्म्स यहाँ पे निकल करके आएंगी, जो भी फर्म्स मार्केट में इन्वेस्ट करेंगी, जो भी फर्म्स मार्केट में अपने प्रोडक्ट को लेकर के आएगी, अगर उसका प्रोडक्ट अच्छा होगा तो डेफिनेटली वो लॉन्ग रन में एक तरीके से वहां पे एग्जिस्ट कर सकती है, रिमेन कर सकती है और सिग्निफिकेंटली उनका प्राइसेस जो है, जो उनका मार्केट शेयर है वो भी जो है धीरे धीरे करके बढ़ता है। तो धीरे धीरे करके एक तरीके से मोनोपोली वहां पे भी क्रिएट होने लगती है। बट यही खूबसूरती है इस चीज की, परफेक्ट कंपटीशन में अगर आप कंपटीशन ठीक तरीके से आप करते हो तो आपको मौका मिलता है आपको अपने बिजनेस को, अपने फर्म को बड़ा करने का। ठीक है ना, लॉन्ग रन में आप उसको बहुत ही अच्छे तरीके से लेकर के जा सकते हो। धीरे धीरे हालांकि मोनोपोली एक तरीके से क्रिएट होने लगती है, पर उसको भी टैकल करने के लिए गवर्नमेंट के पास बहुत सारे मेजर्स हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं। मेन बात है यहाँ पे परफेक्ट कॉम्पिटिशन है। अगर आप अच्छे तरीके से काम करोगे डेफिनेटली आपका प्रोडक्ट ग्रो करेगा, अगर आप नहीं करोगे तो फिर आपको दिक्कत होने वाली है। ठीक है, तो आपके प्रोडक्ट में, आपकी कंपनी के ऊपर किसी भी तरह कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता। आप कंपनी में कभी भी, आप मार्केट में कभी भी जा सकते हो, कभी भी निकल सकते हो वहां से। साथ ही साथ आपको अपने प्रोडक्ट के ऊपर ध्यान देना है, क्योंकि अगर आपको लॉन्ग रन में अगर आपको अपने बिजनेस को बढ़ाना है, अगर आपको खुद को बड़ा बनाना है, लार्ज बनाना है, तो उस चीज के लिए आपको जो है अपने प्रोडक्ट को सही रखना होगा और आपका जो मार्केट शेयर है उससे भी वो धीरे धीरे करके बढ़ेगा।
चौथा नंबर पॉइंट है, both buyers and sellers in the market have perfect knowledge about the conditions in which they are operating। ठीक है, तो जो यहाँ पे बायर्स एंड सेलर्स हैं उनको मार्केट के बारे में पूरी नॉलेज होती है, परफेक्ट नॉलेज होती है मार्केट कंडीशंस के बारे में कि किस कंडीशंस में वो लोग जो है एक तरीके से ऑपरेट कर रहे हैं। परफेक्ट कंपटीशन में ऐसा होता है कि उनको हर चीज की नॉलेज होती है। अब सपोज मेरे पास, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 50 मेगापिक्सल का हमको मुझे खरीदना है, तो मुझे पता है ना कि 50 मेगापिक्सल का फोन जो है वो वीवो बनाता है, ओप्पो बनाता है, नोकिया बनाता है, ये बनाता है, वो बनाता है, सारी चीजें मुझे पता है। उसके बेसिस पर मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे क्या चाहिए, है ना। तो किस मार्केट में मैं ऑपरेट कर रहा हूँ, किस मार्केट में आप एक तरीके से ऑपरेट कर रहे हो, वो बायर और सेलर दोनों को ही बहुत अच्छी तरीके से पता होता है उसके कंडीशंस के बारे में। Buyers know the price being charged by different competing sellers and sellers know the price that different buyers are offering। ठीक है, तो बायर्स को ये पता है कि डिफरेंट डिफरेंट सेलर्स किस तरह के प्राइसेस को चार्ज कर रहे हैं अपने कस्टमर्स के पास से, और बायर्स को ये पता होता है, I mean sellers को वो पता होता है, और बायर्स को ये पता होता है कि उनको किस सॉरी मैं उल्टा बोल गया एक्चुअली, शुरू में मैंने सही कहा था। बायर्स को ये पता होता है कि सेलर्स जो है वो किस किस प्राइस पे एक तरीके से बायर्स को चार्ज कर रहे हैं, और सेलर्स को ये पता होता है कि जो बाकी के सेलर्स हैं वो किस प्राइस पे अपने प्रोडक्ट को ऑफर कर रहे हैं बायर्स को। ठीक है, तो यहाँ पे परफेक्ट एक तरीके से सारी चीजें जो है पता होती हैं लोगों को, कंडीशंस के बारे में पता होती हैं। ठीक है ना, इसलिए इसका नाम परफेक्ट कॉम्पिटिशन है, ऐवें ही नहीं पड़ा। ठीक है, लास्ट पॉइंट I guess है ये, जी हाँ लास्ट पॉइंट है, The distance between the locations of competing sellers is not significant and therefore the price of the product is not affected by the cost of transportation of goods। ठीक है ना, तो परफेक्ट कंपटीशन में आपका सेलर जो है वो आपसे कितनी दूर है इससे ये मैटर नहीं करता। ठीक है, आपका जो प्राइस है उसके ऊपर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का कोई असर नहीं पड़ता है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपका ज्यों का त्यों है, मानी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपका आगे पीछे हो सकता है, लेकिन जो प्राइस है प्रोडक्ट का वो सेम ही आपको पड़ेगा। आप कोई फोन अपने घर के बगल में खरीदो या 10 किलोमीटर दूर जाकर के खरीदो, आपका प्राइस जो है वो आपको परफेक्ट कॉम्पिटिशन में सेम ही देखने को मिलेगा, आपको डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा, इररेस्पेक्टिव ऑफ the fact कि आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितना पड़ा है। अगर आप घर के बगल में जाके खरीदोगे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जीरो होगा, अगर आप 10 किलोमीटर जाओगे तो हो सकता है आपको 20-25 रुपए 30 रुपए जो है आपको खर्च करने पड़े पेट्रोल के ऊपर, स्टिल आपका जो प्राइस है प्रोडक्ट का वो सेम ही रहने वाला है। Buyers do not have to incur noticeable transport cost if they want to switch from one seller to another। और बायर को जो है इस चीज के लिए अलग से कुछ खर्च पे करने की जरूरत नहीं पड़ती है कि उनको एक सेलर नहीं दूसरे सेलर के पास से खरीदना है, क्योंकि एक ही सेलर डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स की चीजों को रखता है। ठीक है ना, तो आपको अलग से यहाँ पे कुछ अलग से खर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मतलब यहाँ पे ट्रांसपोर्ट कॉस्ट जो है, सिंपल भाषा में अगर बोलूं तो ये नेग्लिजिबल है, इसको आप एक तरीके से इग्नोर कर सकते हो। आपको सिर्फ और सिर्फ जो प्रोडक्ट का प्राइस है वही आपने पे करना होता है। बाकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपके ऊपर डिपेंड है कि आप दूर जाके खरीदना चाह रहे हो या फिर घर के बगल में खरीदना चाह रहे हो।
ठीक है ना। So these are the 5 points which describes the perfect competition and I hope you have liked this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो please like comment and share करें। और हाँ, नोट्स अवेलेबल करा दिए गए हैं, फटाफट हमारे ऐप पे जाएं और जाकर के बहुत ही आसान तरीके से आप वहाँ पे नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं और एग्जामिनेशन अच्छे तरीके से दे सकते हैं। स्टिल आपके मन में अगर किसी भी तरह का डाउट है, कोई प्रॉब्लम आपको हो रही है, तो आप हमें कॉल या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं हमारे फोन नंबर पे 8101065300। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में, ख्याल रखो, बाय, thank you.